हेलो दोस्तों, बात कर लेते हैं कल की मार्केट कैसी रहेगी। कल RBI policy भी है, मार्केट के ऊपर कैसा इंपैक्ट रह सकता है इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। साथ में ही बैंक निफ्टी में क्या अपसाइड के लिए और स्ट्रेंथ बन सकती है, सेंसेक्स में क्या अपसाइड में ऑलमोस्ट 2000 पॉइंट की रैली पेंडिंग है, और फिर निफ्टी को देखेंगे कि अपसाइड में क्या पोटेंशियल बन रहा है या ट्रैप करेगी और then down side का फॉल फिर से शुरू करेगी। उससे पहले मैं आपसे थोड़ा सा डिस्कस करना चाह रहा हूं, एक सीरियस इशू है गाइस आप लोगों को लेके ही। क्यों लोग आपके व्हाट्सएप के रिप्लाई नहीं करते हैं जो भी इन्फ्लुएंसर होंगे, क्योंकि वो शायद भुगत चुके होते हैं इन सब चीजों को। आप में से ही कोई एक है, 10,800 की कॉल लेके गया और ट्यूसडे को शाम को जब डाउ जोन गिरने लगा चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट, तो मेरे को उसने व्हाट्सएप किया कि सर कॉल लेके गया हूं 10,800 की जो 84 रुपीस पे, और मेरा एसएल 74 रुपीस है। मैं क्या आप इसको कैरी फॉरवर्ड लेके गए, आपका एसएल का क्या लॉजिक बनता है? दूसरे दिन सुबह ही अगर नीचे डाउन साइड में खुला तो क्या कर लोगे? ठीक है, दूसरे दिन वो 74 रुपीस पे निकल गया, एग्जिट हो गया, कोई दिक्कत नहीं, उसको चांस दे दिया मार्केट ने। अब निकलने के बाद में मार्केट ने लो लगाया कल 48 रुपीस, बढ़िया है, 74 पे निकल गया, अच्छी बात है। आज उसका मैसेज आता है कि सर गलती कर ली मैंने, ये कॉल सर एक सौ उन्नीस रुपए गई, शिट। आप 84 रुपीस पे किसी को कैरी फॉरवर्ड लेके जाते हो अपनी मर्जी से, 800 की कॉल को लेके जाते हो, डाउ जोन गिरता है, फिर आप मेरे से पूछते हो, मैंने पूछा आपका व्यू क्या था, क्या लेके गए, 74 का स्टॉप लॉस था, 74 पे वो एग्जिट हो गया होगा, 48 रुपीस उसका लो लगा के गया। जिसको इतनी अकल नहीं है कि 84 रुपीस का खरीदा हुआ 48 रुपीस लो मार के जा रहा है, और आप उसके बाद में एक सौ उन्नीस रुपए ऊपर चला गया तो वहां के सपने देख रहे हो। आप जुआरी हो, आपका लूटना तय है, Trading छोड़ दो। और ऐसे उल्टे सीधे क्वेश्चन प्लीज मेरे से मत पूछना, मैं अपना व्यू यूट्यूब पे शेयर करता हूं। ऐसे लोगों की ट्रीटमेंट जरूर बताना आप कमेंट बॉक्स में। बैंक निफ्टी ने क्लोज दिया हुआ 48,126 पे। सेटलमेंट के बाद में क्लोज कहां पे आया है ये देखना जरूरी है। तो सेटलमेंट के बाद में क्लोज आया है 48,060 के अराउंड, यानी कि 60-70 पॉइंट ही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये इंडिकेट कर रहा है कि कल मार्केट गैप अप ओपन हो सकती है हल्की फुल्की, या फ्लैट ओपन हो सकती है, जिसके चांसेस बनते हैं। तो हम इसी के अराउंड अज्यूम करते हैं। अब अगर मार्केट ब्रेक करती है अप साइड में 48,150 को, तो आपके लिए अपसाइड में ये आज का हाई जो लगा है वो, और इसको अगर ब्रेक करती है मार्केट तो आपके लिए 49,000 जाने के लिए मार्केट रेडी हो जाएगी। फिर नेगेटिविटी का कोई मतलब नहीं बनता है। 48,255 के अबव अगर मार्केट ट्रेड करना शुरू कर देती है तो फिर नेगेटिविटी करने का कोई लॉजिक नहीं बनता है। मॉर्निंग में लाइव थे, वो सेशन सबको देखना चाहिए।
मार्केट जहां भी ओपन हुई उसके बाद में सपोर्ट कहां से ली, 47,700 के अराउंड, जहां पे हमारा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहां तक का एक टारगेट था, इसी एरिया के आसपास से सपोर्ट लेके रिवर्सल शुरू करा मार्केट ने। ठीक है, तो अब आपके लिए 48,000 के अबव जब तक बैंक निफ्टी है नेगेटिविटी सोचने की जरूरत नहीं है। RBI policy है, रेट कट नहीं होगा, सबको पता है, ना ही बढ़ेगा क्योंकि इलेक्शन है, क्लियर कट है, बढ़ना नहीं है, कम करने का सिनेरियो लग नहीं रहा है। इंटरेस्ट रेट अगर कम होता है तब तो ये सोच लो 49 कल भी दिखा सकता है। जब तक 48,255 के ऊपर सस्टेन नहीं होगा तब तक हम इसको अज्यूम नहीं करेंगे। डाउन साइड में 48 के नीचे अगर ट्रेड करना शुरू कर दिया तो ही हम डाउन साइड के लिए सोचेंगे और टारगेट रहेगा 47,700 और इसको ब्रेक करेगा तो ही फिर नीचे के लेवल्स के बारे में सोचेंगे कि 47,600 और उसके बाद में 47,400। इसके नीचे सोचने का मतलब नहीं बनता है फिलहाल, अगर बनेगा तो हम साथ में सोच लेंगे टेलीग्राम के ऊपर। अब बात कर लेते हैं निफ्टी की, क्या क्या आज किया ये आप सबको पता है और मेरे से ज़्यादा जो सुबह लाइव सेशन में थे उन सबको पता है मेरा व्यू क्या था सुबह से और मार्केट ने क्या किया। 330 हमारा एक लेवल था, यहाँ तक 3 दिनों से डिस्कशन हो रहा था, यहाँ तक मार्केट आई। आपको हायर हाई तो दिख रहे होंगे, लोअर लो को भी देखते हुए चलना है आपने। एक लो कल ये बनाया, आज इसके नीचे लो बनाया, अब कल कहाँ बनाती है या कितना ऊपर जाती है वो देखते हैं अभी। अब अपसाइड में आप ट्रेड प्लान करोगे इसी एरिया के आसपास या इसके ऊपर। 22,590 का लेवल, ये ये शिफ्ट हो गया है पर 590 था, आपको पता होगा। ये लेवल हमने परसों भी डिस्कस किया था कि मार्केट अगर अपसाइड का ट्रेंड शुरू करेगी 590 तक जा सकती है, बट जिस तरीके से ये गई इस तरीके से एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने। इस एरिया से मार्केट ने स्ट्रेट फॉरवर्ड रिजेक्शन ली, 600 से 300 आने में डेढ़ घंटा भी नहीं लगाया। तो मार्केट जब गिरने पे आती है ना तो कितनी भी गिर सकती है, उसमें फिर कंट्रोल नहीं है कि ये नहीं हो सकता, ये सोचना गलत है। 300 पॉइंट गिर के फिर अगले 3 घंटे में रिकवरी दे देती है, तो ये आपके पास में परफेक्ट एग्जाम्पल है। अब अपसाइड के लिए 22,600 के अबव अगर टाइम स्पेंड करती है, प्राइस एक्शन बनता है, अपसाइड के लिए बिल्कुल प्लान हो सकता है। नेक्स्ट टारगेट आपका 636, बहुत छोटा टारगेट है बेसिकली, और इसको ब्रेक करेगा तो आपके पास में टारगेट निकालने का सिंपल लॉजिक है कि मार्केट का हाई और इसका बॉटम, बॉटम इसका मेजॉरिटी ऑफ कैंडल्स यहाँ का ये बॉटम बनता है, तो 290, 229 पॉइंट का है ये। तो आप अप साइड में अगर 630 को ब्रेक करता है 229 पॉइंट का और एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपसाइड के लिए इन कमिंग डेज मूव आ सकता है। ये आपको नोट करना है।
830 के आसपास का, अगर मार्केट 22,633 के ऊपर सस्टेन होती है तो, राइट। इसके पहले कोई ट्रेड का मतलब नहीं बनता है कि आप रैंडम ट्रेड लेना शुरू कर दो कि मार्केट यहां से ले लो, नीचे से ले लो, 22,300 से ले लो। जो ऐसी गलतियां करेगा वो फंसेगा। 636 के ऊपर जाएगी तब आप अपसाइड के लिए और डेढ़ सौ सौ पॉइंट का अज्यूम कर सकते हो। टारगेट आपको 40 50 50 पॉइंट्स का अपसाइड में जाता रहे, स्टॉप लॉस को ट्रेल करो या छोटा छोटा Profit लेते हुए चलो। जरूरी नहीं है कि आपको एक दिन में ही मार्केट को लूटना है। और डाउन साइड के लिए 500 की स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अब मार्केट के लिए बन चुकी है, क्योंकि काफी सेलर्स थे, ट्रैप किया, अपसाइड को स्ट्रेंथ लेके अगर मार्केट ने क्लोज दिया है 541 के ऊपर, यानी कि 550 के अराउंड, तो अपसाइड के लिए स्ट्रेंथ है। डाउन साइड के लिए आप तब तक नहीं सोचोगे जब तक मार्केट 500 की सपोर्ट लेके ट्रेड कर रही है। 500 को ब्रेक करेगा, टाइम स्पेंड करेगा, तभी आप डाउन साइड के लिए सोचना। और फिर आपके लिए छोटे छोटे टारगेट हैं 446 और इसको ब्रेक करेगा 374, ब्रेक करेगा 320 और इसके नीचे 200 220 के आसपास है। अगर वहां आएगी मार्केट तो फिर हॉल्ट लेगी, रेस्ट लेगी, फिर नया प्राइस एक्शन बनेगा तो आपके साथ शेयर करेंगे। और अब सेंसेक्स की बात कर रहे हैं, अगर कल सुबह भी सवा आठ बजे लाइव आना है तो कमेंट कर देना, तो मैं लाइव आ जाऊंगा। बाकी जिसको फॉर्मूला सीखने हैं वो ज्वाइन कर सकता है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वेबसाइट का, व्हाट्सएप नंबर आपके पास में है। आज सेंसेक्स ने और निफ्टी ने दोनों ने ऑल टाइम हाई लगाया और क्लोज किया है सेंसेक्स ने 74,227 के आसपास। अब अपसाइड में मैं किस बेसिस पे बोल रहा हूं कि six seventy six thousand two sixty seven तक जा सकती है, ये आपके लिए लर्निंग का पार्ट रहेगा। सिखा रखा है मैंने कि क्यों अभी सेंसेक्स में आने वाले टाइम में, फ्यूचर में, कल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, रीजन क्या है उसका, किस बेसिस पे ये मैं बोल रहा हूं, ये आपको सिखा रखा है। कमेंट आप करोगे तभी सिखाने का मजा आता है अगर आप प्रॉपर इंटरेस्ट लेते हो। लास्ट टाइम जब मैंने रिलायंस के बारे में बताया था आप लोगों को कि, कि रिलायंस अभी 2900 तक आ सकता है, कब कहा था? इस पर्टिकुलर जोन के आसपास, यहां पे, यहां पे आने का रीजन क्या था? कैंडल को फिल करना था। हमारे लिए एक सीधा सीधा क्लू था कि मार्केट को यहां पे आना है। यहां टेस्ट किया, देन रिवर्सल अपसाइड के लिए। अब ये यहां से क्यों रिवर्स हुआ, इसके पीछे का लॉजिक तो guys this is the part of learning. क्यों ये 2898 का लो लगा के ही रिवर्स हो गया, यहां से ही रिवर्सल के क्या रीजन है, ये सीखना जरूरी है। ये तो आपके सामने है, यूट्यूब के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर कर रखा है मास्टर गाइड सीरीज में, सीखना आपने है। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि ये आपको बताना पड़ेगा। जब तक ये 74,000 को होल्ड कर रहा है तब तक ही है ये सब चीजें। अगर मार्केट कल डाउनफॉल शुरू करती है, 74,000 के नीचे वीक हो जाएगा। जैसे ही ये इस कैंडल के दायरे में आएगा डाउनफॉल ले सकता है। फिर आपके लिए डाउन साइड में 73,600 की सपोर्ट रहेगी और 600 को ब्रेक करा तो इस कैंडल को फिल करेगा, फिर 73 भी आ सकता है। एक सपोर्ट का काम करेगा 73,600 और अपसाइड में 73,880। ये आपने लेवल नोट रखने, बड़े सिंपल से लेवल हैं यार, ये तो डे की कैंडल है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है इसमें। अपसाइड के लिए आपके पास में जहां पे क्लोज दे रखा है 74,100 की सपोर्ट लेके अगर अपसाइड की रैली शुरू करता है तो आपका टारगेट रह सकता है 74,500। और इसके ऊपर अगर मार्केट ने हाफ एन आवर स्पेंड कर दिया, आरबीआई की पॉलिसी अगर न्यूट्रल है, न्यूट्रल इन द सेंस कि अगर कम हो ना ज्यादा हो तो मार्केट उस पर शायद ज्यादा रिएक्ट नहीं करेगी और रेट कट करने की एक्सपेक्टेशन नहीं है। अगर रेट कट कर दिया तो हो सकता है कि अपसाइड में और स्ट्रेंथ बने। इलेक्शन है भाई, कुछ भी हो सकता है। फिर अपसाइड में आपको 74,800, 74,900 तक जा सकता है। अपसाइड में स्ट्रेंथ बनने के ऊपर का रीजन ये चैनल है गाइज, मेरे को कमेंट चाहिए। अब आपको मेजर करना है कि मेरा 76,000 का फ्यूचर लेवल सही है या गलत है, ये आपको देखना है और मेरे साथ शेयर करना है। नए हो चैनल पे लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। Thank you so much for watching, bye bye, take care.